हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम डिस्कस करेंगे एचपी नॉन मेडिकल का PSYCHOLOGY सेक्शन। तो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the single factor theory is of intelligence was given by dash. बुद्धि का एक कारक सिद्धांत डैश के द्वारा दिया गया था। फर्स्ट ऑप्शन है हमारा अल्फ्रेड एडलर, सेकंड है हमारा अल्फ्रेड बिनेट, थर्ड है हमारा हल और फोर्थ ऑप्शन है हमारा नन ऑफ अबव। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है हमारा option number B, Alfred Binet. Next question है हमारा, archetypes is a terminology associated with. Option number first Jung, second है हमारा फ्राइड, थर्ड है हमारा एडलर और फोर्थ ऑप्शन है हमारा स्किनर। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है हमारा option number first Jung. Option number first is the right answer. Next question है हमारा option question number three, which psychologist is associated with behaviourism. Option number one Skinner, second है हमारा जेम्स, थर्ड है हमारा आर्नोल्ड और फोर्थ है हमारा हल। कौन से मनोवैज्ञानिक व्यवहारवाद से संबंधित है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है हमारा option number first Skinner. Next question है हमारा, in which method of study of psychology independent and dependent variable are important element. मनोविज्ञान में व्यवहार के अध्ययन की कौन सी विधि में स्वतंत्र और आश्रित परिवर्त्य महत्वपूर्ण तत्व होते हैं? फर्स्ट ऑप्शन हमारा इंट्रोस्पेक्शन मेथड, इंट्रोस्पेक्शन मेथड अंतर्निरीक्षण विधि, सेकंड है हमारा एक्सपेरिमेंटल मेथड प्रायोगिक विधि, थर्ड है हमारा ऑब्जर्वेशनल मेथड प्रेक्षण विधि और फोर्थ ऑप्शन है हमारा केस हिस्ट्री मेथड व्यक्ति अध्ययन विधि। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हमारा option number first introspection method अंतर्निरीक्षण विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, concept like introspection and conscious experience are associated with. अंतर्निरीक्षण और चेतन अनुभव जैसी संप्रत्य से संबंधित है। फर्स्ट ऑप्शन हमारा फंक्शनलिज्म, सेकंड है हमारा बिहेवियरिज्म, थर्ड है हमारा स्ट्रक्चरलिज्म और फोर्थ है हमारा गेस्टाल्ट PSYCHOLOGY. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है हमारा option number C structuralism. Next question है हमारा संरचनावादी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the goal of social cognitive therapy is basically. सामाजिक संज्ञानात्मक चिकित्सा का आधारभूत उद्देश्य है। फर्स्ट ऑप्शन हमारा सेल्फ एक्चुअलाइजेशन आत्मबोध, सेकंड है हमारा सेल्फ रेगुलेशन आत्म नियमन, थर्ड है हमारा अनरिकवरी हिडन कन्फ्लिक्ट्स छिपे हुए संघर्षों को उजागर करना और फोर्थ ऑप्शन हमारा ऑल ऑफ अबव। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है हमारा option number B self regulation आत्म नियमन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, social learning theory was developed by. सामाजिक अधिगम सिद्धांत डैश के द्वारा विकसित किया गया था। फर्स्ट ऑप्शन है हमारा अल्बर्ट बंडूरा, अल्बर्ट बंडूरा के द्वारा, सेकंड है हमारा अल्फ्रेड हिटहॉक सॉरी हिचकॉक और थर्ड है हमारा अल्बर्ट डार्विन और फोर्थ ऑप्शन हमारा अल्बर्ट आइंस्टीन। तो social learning theory was developed by option number A is the right answer, Albert Bandura. Next question है हमारा, which of the following approaches of personality is least deterministic. व्यक्तित्व के निम्नलिखित उपागमों में से कौन सा उपागम सबसे कम निर्धारात्मक है? फर्स्ट ऑप्शन हमारा द ह्यूमनिस्टिक, सेकंड है हमारा द बिहेवियर, थर्ड है हमारा साइको एनालिटिक और फोर्थ ऑप्शन हमारा सोशल लर्निंग अप्रोच। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हमारा option number A, the humanistic. Next question है हमारा, in Freud theory of personality, Freud के व्यक्तित्व सिद्धांत में फर्स्ट ऑप्शन हमारा the id operates by secondary process, इदम द्वितीय प्रक्रिया से संचालित होता है। सेकंड है हमारा the super ego obey the pleasure principle, third option है हमारा the ego obey the reality principle और फोर्थ ऑप्शन है हमारा the ego operate by primary process thinking. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हमारा option number three, the ego obey the reality principle. Next question है हमारा the frustration aggression hypothesis. First option है हमारा was developed by social learning theorist. Second है हमारा assume that frustration produce aggression. Third option है हमारा assume that aggression is basic instinct और फोर्थ ऑप्शन है हमारा claim that frustration and aggression are both instinctive. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हमारा option number C, assume that aggression is basic instinct. Next question है हमारा which of the following clinical procedure are based in part on classical conditioning. निम्नलिखित में से कौन सी चिकित्सात्मक प्रक्रिया आंशिक रूप से शास्त्रीय अनुबंधन पर आधारित है? फर्स्ट ऑप्शन है हमारा ट्रांसफेरेंस, सेकंड है हमारा टोकन इकोनॉमी, थर्ड है हमारा टू चेयर टेक्निक और फोर्थ ऑप्शन है हमारा सिस्टमेटिक डिसेंटिटेशन। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है हमारा option number four. Next question है हमारा intelligence can be defined as. बुद्धि को इस प्रकार परिभाषित किया जाता है। फर्स्ट ऑप्शन है हमारा knowledge of a great man factor, second है हमारा the ability to get good grades in school, next option हमारा all the factor that make a person different from others और ऑप्शन नंबर फोर है the ability to think abstractly and learn from experience. तो एक क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हमारा option number four, the ability to think abstractly and learn from experience. Next question है हमारा गेस्टाल्ट थ्योरी एम्फेसाइज। गेस्टाल्ट सिद्धांत ने डैश पर बल दिया है। फर्स्ट ऑप्शन है द फ्लो ऑफ कॉन्शियसनेस, चेतन का प्रभाव। सेकंड है हमारा द एटम ऑफ थॉट, विचार के परमाणु। थर्ड ऑप्शन हमारा एनवायरनमेंट स्टिमुलस और फोर्थ ऑप्शन हमारा our tendency to see pattern. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हमारा option number D, our tendency to see pattern, प्रतिरूप देखने की प्रवृत्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा the in term of efficiency in scanning information which one of the following strategies in is consider the best. Option number A conservative focusing, second है फोकस गैम्बलिंग, थर्ड है हमारा साइमल्टेनियस स्कैनिंग और फोर्थ ऑप्शन है हमारा सक्सेसिव स्कैनिंग। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हमारा option number C simultaneous scanning. Next question है हमारा Muller Lyer illusion is likely to occur more in cultures characteristics by. First option है people living, people living in rectangular and square building. Second है people living in building which are round and have few corners. Third option है people living in open space और फोर्थ ऑप्शन है पीपल लिविंग इन केव्स। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हमारा option number A people living in rectangular and square building. Next question है हमारा the model of memory consisting of short term memory which serve as gateway to long term memory was propounded by. इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है हमारा option number D Atkinson Shiffrin. Next question है हमारा backward conditioning occur when C S and U S are presented simultaneously, C S is presented first and U S is presented before the termination of C S. Option number C, C is pres-, presented first and U S is presented after the termination of U S. और फोर्थ ऑप्शन है U S is presented first and C S is presented after the termination of U S. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हमारा option number D U S is presented first and C S is presented after the termination of U S. Next question है हमारा which memory is result of instrumental learning process. First option है सिमेंटिक मेमोरी, सेकंड है एपिसोडिक मेमोरी, थर्ड है सेंसरी मेमोरी और फोर्थ है प्रोसीजरल मेमोरी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है हमारा option number C sensory memory, संवेदी स्मृति। नेक्स्ट क्वेश्चन है people with moderate mental retardation would have an I Q in the range of. First option है टेन टू फोर्टी नाइन, सेकंड है थर्टी फाइव टू फिफ्टी फोर और सी ऑप्शन है फिफ्टी फाइव टू सेवेंटी और डी ऑप्शन है ट्वेंटी टू थर्टी फोर। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है हमारा option number B thirty five to fifty four. Next question है हमारा to design teaching learning activities for a classroom to suit the requirement of the student, teacher should have a knowledge of. First option है बिहेवियर PSYCHOLOGY, सेकंड है इंडस्ट्रियल PSYCHOLOGY, नेक्स्ट है एबनॉर्मल PSYCHOLOGY और फोर्थ ऑप्शन है डेवलपमेंटल PSYCHOLOGY. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है हमारा option number D developmental PSYCHOLOGY, विकासात्मक मनोविज्ञान। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा the driven reduction theory of motivation is given by Hull, Freud, Maslow और कैप्सन। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है हमारा option number A Hull.
नेक्स्ट क्वेश्चन है educational implication of educational psychology for a teacher is dash. Option number A understanding the children और स्टूडेंट, सेकंड है apply the rule of science in class, third है solve the school problem effectively और फोर्थ ऑप्शन है करेक्ट हिज और her own misconception about the universe. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हमारा option number A understanding the children और स्टूडेंट, बच्चों या विद्यार्थियों को समझना। नेक्स्ट क्वेश्चन है the most scientific objective method of studying behaviour is. व्यवहार का अध्ययन करने की सबसे वैज्ञानिक और वस्तुनिष्ठ विधि डैश है। फर्स्ट है ऑब्जर्वेशन मेथड, सेकंड है एक्सपेरिमेंटल मेथड, थर्ड है सर्वे मेथड और फोर्थ है केस स्टडी मेथड। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है हमारा option number B experimental method, प्रायोगिक विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा dash include the data concerning the family background and educational development. Dash में पारिवारिक पृष्ठभूमि और शैक्षणिक विक-, विकास से संबंधित जानकारी होती है। फर्स्ट ऑप्शन है केस स्टडी, सेकंड है जर्नल बिहेवियर, थर्ड है जेनेटिक अप्रोच और फोर्थ है एडिक्वेसी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हमारा option number A case study, case अध्ययन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा एजुकेशनल PSYCHOLOGY इज डैश. शैक्षणिक मनोवैज्ञानिक डैश है। फर्स्ट ऑप्शन है प्योर साइंस, एक शुद्ध विज्ञान, सेकंड है अप्लाइड साइंस, थर्ड है इन नॉर्मल साइंस, नॉर्मेटिव साइंस और फोर्थ है नन ऑफ अबव। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हमारा option number B an applied science. Next question है हमारा psychology is said to be the science study of. मनोविज्ञान को डैश का विज्ञान अध्ययन कहा जाता है। फर्स्ट ऑप्शन है behaviour and mental process, second है मेंटल इलनेस और मेंटल हेल्थ, थर्ड है फिजिकल स्टेट मेंटल स्टेट और फोर्थ ऑप्शन है नन ऑफ अबव। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है हमारा option number A behaviour and mental process, व्यवहार और मानसिक प्रक्रियाएँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है who could the term serial position effect, क्रमानुसार स्थिति प्रभाव पद कौन कर सकता है। फर्स्ट ऑप्शन है हरमन एबिंगहॉस, सेकंड है सिगमंड फ्रायड, थर्ड है विलियम वुंट और फोर्थ है विलियम जेम्स। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हमारा option number A Hermann Ebbinghaus. Next question है हमारा which of the following method is used for memorising a poem. निम्नलिखित में से कौन सी विधि एक कविता को याद करने में प्रयोग की जा सकती है। फर्स्ट है सीरियल मेमोराइजेशन, मेमोराइजिंग, सेकंड है सिंटैक्टिक मेमोराइजिंग, थर्ड है डिस्ट्रीब्यूटिव प्रैक्टिस, डिस्ट्रीब्यूटेड प्रैक्टिस और फोर्थ है नन ऑफ एबव। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है हमारा option number C distributed practice.
वितरित अभ्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who is the father of psychoanalysis? मनोविश्लेषण के जनक कौन है? फर्स्ट है चार्ल्स डार्विन, सेकंड है सिगमंड फ्रायड, थर्ड है विलियम वुंट और फोर्थ है नन ऑफ एबव। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो हमारा option number A Sigmund Freud. Next question है हमारा, in India first psychological laboratory was established at. Bharat में प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला में स्थापित, कहाँ स्थापित की गई थी? फर्स्ट है हमारा दिल्ली यूनिवर्सिटी, सेकंड है हमारा बॉम्बे यूनिवर्सिटी और थर्ड है हमारा कोलकाता यूनिवर्सिटी और फोर्थ ऑप्शन हमारा नन ऑफ एबव। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो है हमारा ऑप्शन नंबर सी। हमारे बाकी के भी जो सेक्शन है वो सॉल्व करके हमने अपने डिस्क्रिप्शन में डाले हुए हैं, आप जाके।